चलिए दोस्तों, मैं आपके सामने जेटा के बारे में आपको फर्स्ट वीडियो में आपको बताया था। ये जेटा है, 2010 मॉडल है, 2.0 टर्बो डीजल इंजन है, जो बहुत ही हैवी है और अपने आप की अपने टाइम की बहुत ही लग्जरी गाड़ी है। आज भी यदि कंपैरिजन करें, आज की गाड़ियों में सेडान हो कुछ भी हो, उनसे भी अच्छे हाईटेक फीचर हैं आज की डेट में भी इसमें। तो मैं ऑनर से पूछना चाहूँगा अभी तक के इस तक के रिव्यू कैसे देना चाहेंगे इस गाड़ी के लिए। तो बताइए विक्रम जी, अभी तक का कैसा एक्सपीरियंस रहा है इस गाड़ी को लेके आपको?
गा, गाड़ी का एक्सपीरियंस तो बढ़िया रहा वैसे, काफ़ी ज़्यादा। चलाने वालाने में बढ़िया है, भागती भी मस्त है, बस इशू यही आता है इसका मेंटेनेंस बहुत हाई है।
अच्छा, तो आप सर्विस सेंटर से कराते हैं कि बाहर से कराते हैं?
सर्विस सेंटर से कभी कभी जाती है जब मेजर कुछ इशू आ जाए तो, बट अधिकतर टाइम तो बाहर ही जाती है दूसरे मैकेनिक्स पे। बट तब भी मिनिमम दस पंद्रह हज़ार तो इसका एक सर्विस पे लग ही जाता है, टेन थाउजेंड तो बेयर मिनिमम है।
अच्छा, तो आपके सर्विस इंटरवल क्या रखते हैं आप इस गाड़ी को लेके?
सर्विस सेंटर पे?
सर्विस इंटरवल कितने टाइम में आप करते हैं कि आप पर्टिकुलर पंद्रह या?
हाँ। दस से पंद्रह हज़ार किलोमीटर पे एवरेज दस से पंद्रह हज़ार में, क्योंकि काम आना है।
अच्छा, हाईवे पे इसका माइलेज और सिटी में इसका माइलेज विद एसी?
हाईवे पे विद एसी इसका माइलेज जो मैंने नोट करा है वो गया है around sixteen seventeen, max to max eighteen गया होगा। और in city twelve to fifteen, depend करता है आप चलाते कैसे हैं।
तो आपको इसको लेके एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा होगा, क्योंकि आप ये रोड पे जाते हो तो रोड प्रेजेंस इसकी बहुत अच्छी है।
हाँ, रोड प्रेजेंस इसकी अच्छी है, गाड़ी भागती बढ़िया है, चलती भी बढ़िया है, सब बढ़िया है इसका।
हाँ, जब से मैंने अभी देखा है इसमें बहुत ही थर्ड साउंड बहुत प्यारा है इसका, बहुत हैवी है।
साउंड तो अच्छा है।
तो अभी तक आपको इसमें आप यदि इसको रेटिंग करना चाहें इस गाड़ी को, यदि रिकमेंड करना चाहें, कोई लेना चाहे इस गाड़ी को, तो आप क्या बोलते हैं?
अभी ये नई तो बिल्कुल भी मिलेगी नहीं आपको, मिलेगी ये गाड़ी अब सेकेंड हैंड, और सेकेंड हैंड मिलने पे भी आपको काफ़ी चीप मिल जाएगी, दो से तीन लाख के अंदर। बट अगर आप इसके मेंटेनेंस के लिए रेडी हैं तो आप बिल्कुल जा सकते हैं इसके लिए। इसमें बस एक ही इशू है, वो है मेंटेनेंस, और कुछ भी नहीं।
अच्छा, यदि आप इसके यदि बताना चाहें सबसे अच्छी बातें और कुछ बुरी बातें।
अच्छी बात है इसका यही है कि गाड़ी भागती अच्छी है, इसमें सिक्योरिटी अच्छी खासी है, इतने सारे एयर बैग दिए हैं छः से सात हर जगह पे, फ्रंट में पीछे पे सब जगह एयर बैग एयर बैग हैं। पीछे बूट स्पेस अच्छा है, सबका सामान आ जाता है, जितने लोग ट्रैवल कर रहे हो चार से पाँच का आराम से सूट केस आ जाएंगे, कोई भी इशू नहीं आता। कंफर्टेबल गाड़ी है, पीछे आराम से तीन लोग बैठ सकते हैं, आगे दो लोग बैठ सकते हैं। और नेगेटिव्स की बात रही तो नेगेटिव में अगेन मैं वही बोलूँगा, सर्विस, और तो कुछ भी नहीं है इसमें नेगेटिव पर्सनली।
हाँ, जस अच्छा, इसकी पास अवेलेबिलिटी कैसी है? पार्ट्स मिल जाते हैं इसके इजीली?
पार्ट्स तो इसकी इजीली अवेलेबल नहीं होते हैं, या तो किसी कोई ठुकी हुई गाड़ी होती है टोटल तो उससे पार्ट निकालना पड़ता है, शोरूम से खरीद के लाना पड़ता है, या शोरूम में ही काम करवाना पड़ता है।
ओके। अच्छा, मैं जैसे देख रहा हूँ इस गाड़ी में लेग स्पेस भी और बूट स्पेस बहुत अच्छा है।
बूट स्पेस बहुत है,
ओके ओके ओके, तो मतलब आपका एक्सपीरियंस को लेके बहुत अच्छा रहा है।
एक्सपीरियंस बढ़िया रहा है, कोई रिग्रेट नहीं है,
तो ओके, तो आप रिकमेंड करेंगे यदि किसी को किसी को लेना है तो आप कर सकते हो, बट अपने अपने कॉस्ट पे कि भैया अपने प्रेफरेंस आपकी ऐसी रहेगी कि आपको पावर चाहिए, विद थर्ड साउंड चाहिए, अच्छी बॉडी किट, सब कुछ।
रिकमेंडेड रहेगी, कर सकते हैं बिल्कुल अपने कॉस्ट पे। हम्म सब कुछ चाहिए, सब कुछ चाहिए।
एक ही गाड़ी में सब कुछ फीचर आपको चाहिए, मर्सिडीज़ का फील आपको लेना है सस्ते में, तो उसके लिए आप Volkswagen Jetta ले लीजिए।
एक ही गाड़ी में। हाँ तो पोलो ले लो। जेटा ले लो पोलो का बड़ा भाई।
पोलो का बड़ा भाई, पोलो तो बच्ची है। ओके, आके इसमें आपने कुछ मॉडिफिकेशन या कुछ ऐड कराया मोड्स?
नहीं नहीं कंप्लीट स्टॉक है ये कुछ भी नहीं लगवाया इसमें।
हाँ, तो इसमें स्टॉक में ही इतना सब कुछ दिया है तो ज़रूरत भी नहीं है कुछ लगाने की। तो ठीक है, चलिए। ओनर रिव्यू ऐसा रहा है कि ओनर के हिसाब से तो बहुत अच्छी गाड़ी है ये, मगर आपको बता दिया उनने क्या प्रोज है और उनके क्या कॉन्स हैं, आपको उनको ध्यान को लेके यदि आपको आज के डेट में 2023 में आपको ये गाड़ी बाय करनी है तो ओनर के हिसाब से तो ये बिल्कुल पॉजिटिव फीडबैक है, तो गो फॉर इट.
पॉजिटिव फीडबैक है।
तो तब तक के लिए नमस्कार, ऐसे जुड़ी रहिए हमारे चैनल पे, मैं ऐसे लाता रहूँगा आपके लिए जानकारी। और दूसरी गाड़ियों से आने वाले वीडियोस में हम एस डीजल वैसे पेट्रोल के बारे में हम साइड बाय साइड उसके प्रोज एंड कॉन हम आपको बताएंगे कि किस टाइप की गाड़ी आपके लिए सही है, और हमारा खुद को उसको ऑनर रिव्यू हम खुद देंगे क्योंकि हमने चलाई है वो गाड़ियाँ, हम किसी से बताएंगे नहीं कि हाँ ये गाड़ी हमने बोरो की है, वो हम खुद जो चीज़ें यूज्ड की हैं उसी का हम ऑनर रिव्यू आपको देंगे। तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।